नमस्कार दोस्तों अनलाइन मेडिसीं डिवाव चानल में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं आपको अप्तियोक्स ओजेट सस्पेंचेंग के बारे मत आँँ दोस्तों जो अप्तियोक्स ओजेट सस्पेंचन मार्केट में आता है प्लेथी को कमपनी का आता है 30 ml का बोटल सबसे पहले दोस्तों एक दवा के सलाक फिरूसार दॉक्टर के प्रिस्किप्शन पर लेनी चाहिए, यह दवा आपके नजदी की केमिश के दुकान में Medical Store में आमको मिल जाएगी, इसके पैकिंग के बारे में देखेंगे दोस्तों इसी पैकिंग आती है, थी से मिल का बॉटल का पैक रहता है तो दोस्तों इसके यूज़ेस के बारें देखेंगे it is a for pediatric use छोटे बच्चे के लिए यूज़ के जाने वाली दवा है दोस्तों यह दवा bacterial and parasitic infection के लिए चलती है दोस्तो bacterial infection की वज़े से दोस्तो तो bacterial infection की वज़े से अगर आपके बच्चे को कुछ जिलाब की तकलीब है दस्त की तकलीब है डायरिया की तकलीब है पेट में गड़बढ है तो उससे चुटकारा पाने के लिए दवा मेली दी जाती है दोस्तों इसके content के बारे में देख़ेंगे क्या content company निसके अंदर डाला है दोस्तों इसके अंदर ओफलक्ससिन और निराज हो दो content से बनी दवा है बढ़िया combination ही दोस्तों इसके side effect के बारे में देखेंगे ये दवा से आपके बच्चे को क्या दुश्परिणाम हो सकते हैं दोस्तों ये दवा की वज़े से नौसिया की तकलिफ हो सकती है लौस अपटाइट की तकलिफ हो सकती है डिजिनेस आ सकता है हेडेक हो सकता है दोस्तों और भी क बच्चा 2 साल से लेके 6 साल तक है तो 5 ml दिन में से 2 या 3 बार आप दे सकते हैं डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सहला ले सकते हैं दोस्तों बढ़िया कॉंबिनेशन है अगर दस्त की तकलिफ है जुलाब की तकलिफ है ढहरिया की तकलिफ है पेट की झाल